दोस्तों नमस्कार, स्वागत और अभिनंदन है आपका एक बार फिर से। मैं हूं आचार्य के तिवारी। आज बात करेंगे मंगल के राशि परिवर्तन के बारे में। दोस्तों, मंगल करेंगे अपनी प्रिय राशि में प्रवेश। इन राशि वालों को होगा जबरदस्त लाभ और चमकेगा भाग्य। वर्तमान संवत्सर के राजा मंगल मीन राशि की यात्रा समाप्त करके 1 जून को दोपहर बाद तीन बज के सैंतीस मिनट पर मेष राशि में प्रवेश कर रहे हैं। इस राशि पर ये 12 जुलाई की शाम छह बजकर अंठावन मिनट तक गोचर करेंगे। इसके बाद शुक्र की वृष राशि में चले जाएंगे। मंगल का अपनी राशि मेष में गोचर के गोचर करने के परिणाम स्वरूप कई राशि के जातकों के लिए रुचक राजयोग बनेगा, जिसका प्रभाव बड़ा शुभकारी माना जाता है। अन्य राशि के जातकों के लिए इनका गोचर कैसा रहने वाला है, आइए इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि वालों के लिए। तो मेष राशि के दोस्तों, अपनी ही राशि में गोचर करते हुए मंगल का प्रभाव आपकी राशि के जातकों के लिए वरदान की तरह साबित होने वाला है। इसलिए कोई भी बड़े से बड़ा कार्य आरंभ करना हो, किसी नए अनुबंध पर हस्ताक्षर करना हो, जमीन जायदाद खरीदना या बेचना हो, सेना पुलिस अथवा इसके साथ ही अग्निशमन विभाग में नौकरी आदि के लिए आवेदन करना हो, रियल एस्टेट के क्षेत्र में भाग्य आजमाना हो, तो उनके लिए यह गोचर बहुत ही बेहतरीन अवसर साबित हो सकता है। अपनी जिद और आवेश को नियंत्रित रखते हुए कार्य करेंगे तो आप बहुत ही सफल रहने वाले हैं। तो मंगल का यह गोचर आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं होने वाला है। दोस्तों, अगली राशि है वृष राशि। वृष राशि के दोस्तों, आपकी राशि से बारहवें यानी व्यय भाव में गोचर करते हुए मंगल का प्रभाव कई तरह के अप्रत्याशित परिणाम लाने वाला साबित होगा। आपके लिए अत्यधिक भागदौड़ और खर्च का सामना करवाएगा। इसका दूरगामी परिणाम आपके पक्ष में देखने को जरूर मिलेगा। यात्रा देशाटन का इस दौरान आपको लाभ मिलता दिख रहा है। विदेशी मित्रों तथा संबंधियों से इस दौरान सुखद समाचार प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। साथ ही अगर आप विदेश में व्यापार करते हैं या विदेश जाना चाहते हैं तो उसके लिए यह गोचर आपके लिए लाभदायक साबित होगा। इस दौरान झगड़े विवाद के मामले कोर्ट कचहरी से बाहर ही सुलझा लेना आपके लिए समझदारी भरा कार्य होगा। इस गोचर के दौरान किसी को भी अधिक धन उधार के रूप में ना दें, अन्यथा वह धन आपका समय पर नहीं मिल पाएगा। दोस्तों, तीसरी राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि के दोस्तों, आपकी राशि से ग्यारहवें भाव यानी लाभ भाव में गोचर करते हुए मंगल का प्रभाव आपके लिए हर तरह से सफलता कारक सिद्ध होगा। कार्य क्षेत्र का तो विस्तार होगा ही, साथ ही उच्च अधिकारियों से भी संबंध इस दौरान आपके बहुत मजबूत स्थिति में बनेंगे। परिवार के वरिष्ठ सदस्यों से हर प्रकार का साथ और सहयोग मिलेगा। संतान के दायित्वों की पूर्ति होगी। इस दौरान आपके घर में नए नई संतान का आगमन हो सकता है। साथ ही व्यापारिक सफलताओं का सिलसिला तो चलता रहेगा, किंतु प्रेम संबंधी मामलों में थोड़ी सी उदासीनता जरूर देखने को मिलेगी। अलगाववाद की भी स्थिति इस दौरान देखने को मिल सकती है। इस दौरान आपकी इच्छाओं की पूर्ति हो सकती है।
अब बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। तो कर्क राशि के दोस्तों, आपकी राशि से दसम यानी कर्म भाव में गोचर करते हुए मंगल का प्रभाव आपको हर प्रकार से मनोनुकूल फल प्रदान करने वाला साबित होगा। सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी तो वहीं लिए गए निर्णय और किए गए कार्यों की आपको सराहना भी मिलने वाली है। केंद्र अथवा राज्य सरकार के विभागों के प्रतीक्षित कार्य भी इस दौरान आपके सफलतापूर्वक संपन्न होते हुए दिखाई दे रहे हैं। साथ ही सरकारी कामों में अगर आप धन निवेश करने का सोच रहे हैं या किसी प्रकार का टेंडर वगैरह लेते हैं तो उसके लिए भी यह यह समय आपके लिए हर प्रकार से अनुकूल साबित होगा। यानी कुल मिलाकर शासन सत्ता से इस दौरान आपको लाभ की प्राप्ति होती हुई बन रही है। साथ ही सरकारी सर्विस के लिए किया गया प्रयास इस दौरान आपका सफल रहने वाला है। जमीन जायदाद के मामले हल होंगे, मकान अथवा वाहन का भी क्रय विक्रय कर सकते हैं। अब बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि के दोस्तों, आपकी राशि से नवम भाव यानी भाग्य भाव में गोचर करते हुए अपनी ही राशि में मंगल आपके साहस और पराक्रम की वृद्धि कराएंगे। जो भी कार्य करेंगे उसमें अच्छी सफलता मिलेगी, किंतु अत्यधिक खर्च और भागदौड़ का भी इस दौरान आपको सामना करना पड़ सकता है। विदेशी कंपनियों में सर्विस अथवा नागरिकता के लिए किया गया आपका प्रयास इस दौरान सफल रहेगा। अपनी रणनीतियां और योजनाओं को तब तक गोपनीय रखें जब तक आपका कार्य सिद्ध नहीं हो जाता यानी सफल नहीं हो जाता है। साथ ही चुनाव संबंधी अगर कोई निर्णय लेना चाह रहे हैं, राजनीति से संबंधित कोई निर्णय लेना चाह रहे हैं तो उसमें भी सफलता की संभावना सर्वाधिक रहने वाली है। अब बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि के दोस्तों, आपकी राशि से अष्टम यानी आयु भाव में गोचर करते हुए स्वगृही मंगल कई तरह के उतार चढ़ाव और अप्रत्याशित परिणामों का आपको सामना करवा सकता है। कार्य क्षेत्र का विस्तार तो होगा ही, लेकिन कई बार आपको परिश्रम के अनुरूप फल नहीं मिल पाएगा और इसके प्रति आप निराश ना हों। स्वास्थ्य के प्रति थोड़े चिंताशील बने रहें। इस दौरान आपके स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। साथ ही परिवार में अलगाववाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, इसलिए उसे रोकने का भरसक प्रयास करें। साथ ही काफ़ी दिनों का प्रतीक्षित कार्य भी इस दौरान आपका सफल और संपन्न हो सकता है। विवादित मामले अगर आपके जीवन में चल रहे हैं तो उसे कोर्ट कचहरी के बाहर सुलझा लें, आपके लिए हितकर रहेगा। इस दौरान आपको षड्यंत्र का शिकार होने से बचना भी होगा। कुछ लोग आपके पीठ पीछे षड्यंत्र रचने का कार्य भी कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि के दोस्तों, आपकी राशि से सप्तम यानी दाम्पत्य भाव में गोचर करते हुए मंगल हर तरह से आपके लिए लाभदायक साबित होंगे, लेकिन इस राशि के लिए कहीं ना कहीं नुकसानदायक भी रहते हैं। फिर भी कार्य व्यापार की दृष्टि से इनका गोचर काल आपके लिए उत्तम कहा जा सकता है। साझा व्यापार करने से थोड़ी सी दूरी बनाकर रहें इस दौरान। अगर पहले से ही साझा व्यापार कर रहे हैं यानी पार्टनरशिप में व्यापार कर रहे हैं तो पार्टनर से सावधान जरूर रहें, आपको धोखा देने का कार्य कर सकते हैं। नौकरी में स्थान परिवर्तन के लिए प्रयास करना चाह रहे हैं तो उस दृष्टि से यह समय आपके लिए बेहतर कहा जा सकता है, उत्तम रहेगा। वैवाहिक वार्ता सफल होने में थोड़ा और समय लग सकता है। सामाजिक पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी। लिए गए निर्णयों की इस दौरान सराहना भी होने वाली है।
बात करते हैं वृश्चिक राशि के बारे लोगों के लिए। तो वृश्चिक राशि के दोस्तों, आपकी राशि के स्वामी मंगल का स्वगृही होकर शत्रु भाव में गोचर करना आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं है। सफलताओं का सिलसिला चलता रहेगा। परिवार में मांगलिक कार्यक्रमों का सुअवसर प्राप्त हो सकता है। इस दौरान आध्यात्मिक उन्नति भी होने की संभावना बन रही है। कोर्ट कचहरी के मामलों में निर्णय आपके पक्ष में आने के संकेत बन रहे हैं। किसी दूसरे देश के लिए वीजा आदि का अगर आवेदन करना चाह रहे हैं तो उस उस लिहाज से भी यह ग्रह गोचर आपके लिए उत्तम साबित हो सकता है। लेकिन इस अवधि में किसी को अधिक धन उधार आप बिल्कुल ना दें, नहीं तो वह धन देर सवेर डूब ही जाएगा। अब बात करते हैं धनुराशि वालों के लिए। धनुराशि के दोस्तों, आपकी राशि से पंचम यानी विद्या भाव में गोचर करते हुए मंगल का प्रभाव बेहतरीन रहेगा। विद्यार्थियों और प्रतियोगिता में बैठने वाले छात्रों और इंजीनियरों के क्षेत्र से जुड़े प्रतियोगियों के लिए यह समय बेहद उत्तम रहेगा। विद्यार्थी वर्ग विदेश में पढ़ाई करने के लिए जाने का प्रयास कर रहे हैं तो अवसर अच्छा है, आप प्रयास कर सकते हैं। संतान के दायित्वों की इस दौरान पूर्ति हो सकती है। आपके घर में किसी नवजात का आगमन भी इस दौरान हो सकता है। साथ ही प्रेम संबंधी मामलों में थोड़ी सी दिक्कत देखने को मिल सकती है। प्रेमी से कुछ भी छुपाएं नहीं, जो भी है उसे सच सच बताने का प्रयास करें, नहीं तो आपको इसके लिए दंड का भुगतान भी करना पड़ सकता है। अब आइए बात कर लेते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि के दोस्तों, आपकी राशि से चतुर्थ यानी सुख भाव में गोचर करते हुए मंगल आपके लिए मिला जुला फल प्रदान करने वाले हैं। कार्य क्षेत्र में सफलताओं का सिलसिला तो चलता रहेगा, किंतु कहीं न कहीं पारिवारिक कलह और मानसिक अशांति का भी इस दौरान आपको सामना करना पड़ सकता है। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति भी इस दौरान आपको बहुत ही सतर्क और सावधान रहना होगा। मकान अथवा वाहन का क्रय करना चाह रहे हैं यानी खरीदना चाह रहे हैं तो उस दृष्टि से यह मंगल का गोचर आपके लिए हर प्रकार से लाभदायक साबित होगा। सरकारी विभागों के कार्य भी इस दौरान आपके बहुत जल्द पूरे होते नजर आएंगे। नए टेंडर के लिए अगर आप आवेदन करना चाह रहे हैं तो उस दृष्टि से भी यह गोचर आपके लिए सर्वथा अनुकूल साबित होने वाला है। अब बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि के दोस्तों, आपकी राशि से तृतीय यानी पराक्रम भाव में गोचर करते हुए मंगल आपको कठोर निर्णय लेने वाला बना सकते हैं। किसी भी बड़ी जिम्मेदारी का निर्वहन बखूबी कर सकते हैं। धर्म और आध्यात्म के प्रति इस दौरान आपकी रुचि तो होगी ही, जरूरतमंद लोगों की मदद के लिए आगे भी आएंगे। साथ ही परिवार में नए मेहमान के आगमन से माहौल बहुत अच्छा रहेगा। गुप्त शत्रु इस दौरान परास्त होते हुए दिखाई देंगे। आर्थिक धोखाधड़ी का शिकार होने से इस दौरान आपको बचना होगा। जो लोग नीचा दिखाने की कोशिश में लगे थे वही लोग अब आपकी मदद के लिए आगे आते हुए नजर आएंगे। इस दौरान सामाजिक पद प्रतिष्ठा में निरंतर वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। इस दौरान आप ऑनलाइन कामों में ऐसा कोई भी काम न करें जिससे आपको कोई धोखा दे जाए। इस बात का आपको सतर्कता और सावधानी जरूर रखनी पड़ेगी। अब बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि के दोस्तों, आपकी राशि से द्वितीय यानी धन भाव में गोचर करते हुए मंगल का प्रभाव मिला जुला फलकारक रहेगा।
स्वास्थ्य विशेष करके आंख कान नाक से संबंधित बीमारियों के प्रति थोड़ी सी सावधानी रखने की आवश्यकता है। आर्थिक पक्ष आपका इस दौरान अच्छा रहेगा, मजबूत रहेगा, क्योंकि धन भाव में आपके मंगल आने वाले हैं। दिया गया धन भी इस दौरान वापस आपको मिल सकता है। आकस्मिक धन प्राप्ति का योग भी बनेगा। अपनी योजनाओं को गुप्त रखते हुए कार्य करेंगे तो आप ज़्यादा सफल रहने वाले हैं इस दौरान, जब तक मंगल का गोचर आपके धन भाव में चल रहा है। इस दौरान कार्य क्षेत्र में षड्यंत्र का शिकार होने से आपको भी बचना होगा। आपके खिलाफ भी कोई धोखाधड़ी करने का प्रयास कर सकता है या आपके पीठ पीछे आपके खिलाफ षड्यंत्र रच सकता है। इसके साथ ही काफ़ी पुराना जायदाद संबंधी विवाद इस दौरान हल होता हुआ नजर आएगा, चाहे वह आपकी पुश्तैनी संपत्ति हो या फिर कहीं किसी संपत्ति में कोर्ट केस चल रहा हो, तो इस दौरान आपका मामला हल होता हुआ नजर आएगा। तो दोस्तों, ये जानकारी थी मंगल के राशि परिवर्तन के बारे में। आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।